नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, ड्राइविंग करते हुए सीएम hemant soren ने दिया राज्यवासियों के नाम संदेश। झारखंड के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद मुख्यमंत्री hemant soren ने झारखंड की जनता को खास संदेश दिया है। बता दें कि इस संदेश को उनकी पत्नी कल्पना सोरेन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर किया है। खबर है कि वीडियो को शेयर करते हुए कल्पना सोरेन ने बताया कि प्रोजेक्ट भवन से कार्यों को निपटाने के बाद आवास आते समय hemant soren ने राज्यवासियों के नाम संदेश दिया है। वीडियो में hemant soren ने कहा, आखिरकार षड्यंत्र पर विजय पाकर हमने झारखंड के विकास का स्टीयरिंग अपने हाथ में ले लिया है। झारखंड अपने आप में बहुत ही अलग राज्य है, एक ऐसा राज्य जहां लोग दो वक्त की रोटी के लिए भी संघर्ष करते हैं, पलायन करते हैं। इस राज्य के प्रति सरकारों की संवेदनशीलताएं होनी चाहिए जो नहीं रही। उन्होंने आगे कहा, 2019 में आपने मुझे राज्य को दिशा देने का जिम्मा सौंपा। इसके बाद कोरोना काल में हमारे राज्य की क्या स्थिति थी आपको पता है। शुक्रवार को मुख्यमंत्री hemant soren ने की बगलामुखी मंदिर में पूजा अर्चना। झारखंड के सीएम hemant soren ने शपथ ग्रहण और पदभार ग्रहण करने के बाद मां बगलामुखी मंदिर में पूजा अर्चना की। खबर है कि सीएम hemant soren शुक्रवार यानी 5 जुलाई को अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ काली मंदिर लेन स्थित मां बगलामुखी मंदिर गए और वहां पूजा अर्चना की। बता दें कि मुख्यमंत्री hemant soren ने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने के बाद गुरुवार यानी 4 जुलाई की रात को भी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ मंदिरों में पूजा की थी। दोनों ने सबसे पहले मुख्यमंत्री आवास परिसर में स्थित मंदिर में भगवान भोलेनाथ और बजरंग बली की पूरे विधि विधान से पूजा की। बता दें कि मां बगलामुखी की पूजा करते बता दें कि hemant soren ने 4 जुलाई को झारखंड के 13वें सीएम के रूप में शपथ ली है। इसके पहले कथित जमीन घोटाला मामले में ईडी ने उन्हें 31 जनवरी 2024 को गिरफ्तार कर लिया था। विश्वास मत परीक्षण के बाद होगा झारखंड कैबिनेट का विस्तार। झारखंड में hemant soren के नेतृत्व वाली नई सरकार का विश्वास मत परीक्षण 8 जुलाई को विधानसभा के पटल पर होने की खबर है। खबर है कि गुरुवार शाम सीएम पद की शपथ लेने के बाद hemant soren के नेतृत्व वाली एक सदस्यीय कैबिनेट ने इसके लिए विधानसभा का एक दिवसीय विशेष सत्र आहूत करने की स्वीकृति दी है। मीडिया की खबरों को माने तो 8 जुलाई को झारखंड विधानसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन के नियम एक उनचालीस के अधीन मुख्यमंत्री पद जी हाँ मंत्री परिषद में विश्वास का प्रस्ताव पेश करेंगे। इस पर वाद विवाद के बाद मतदान होगा। माना जा रहा है कि कैबिनेट का विस्तार अब विश्वास मत परीक्षण के बाद होगा। गुरुवार शाम चार बजकर पचपन मिनट में झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेते ही hemant soren एक्शन मोड में दिख रहे हैं। जेएसएससी ने निकाली दसवीं पास के लिए बम्पर सरकारी नौकरी। जेएसएससी यानी झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने फील्ड वर्कर के पद पर योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। जो उम्मीदवार इन पदों पर आवेदन करने की जरूरी योग्यता और इच्छा रखते हों, वे जेएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। बता दें कि अभी इन वैकेंसी के लिए केवल नोटिस रिलीज किया गया है, आवेदन लिंक नहीं खुला है। बता दें कि आवेदन 1 अगस्त 2024 से शुरू होंगे और अप्लाई करने की आखिरी तारीख 31 अगस्त 2024 है, यानी आप अगले महीने से इन भर्तियों के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बता दें कि इस रिक्रूटमेंट ड्राइव के माध्यम से कुल 510 फील्ड वर्कर पद पर भर्ती होंगी। ये पद health, medical education and family welfare department के अंडर निकले हैं। इनका शॉर्ट नोटिस 28 जून के दिन प्रकाशित किया गया था। झारखंड में भारतीय जनता पार्टी ने लिया बड़ा निर्णय, इस नेता को बनाया प्रभारी। झारखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले शुक्रवार यानी 5 जुलाई को भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा निर्णय लिया है। बीजेपी ने यूपी बीजेपी के वरिष्ठ नेता और सांसद लक्ष्मीकांत वाजपेयी को पार्टी ने झारखंड का प्रभारी नियुक्त किया है। खबर है कि उत्तर प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष रह चुके राज्यसभा सांसद लक्ष्मीकांत वाजपेयी के पास संगठन में काम करने का लंबा एक्सपीरियंस है। ऐसे में झारखंड में भाजपा को इसका फायदा मिलने की संभावनाएँ नजर आ रही हैं। खबर है कि लक्ष्मीकांत वाजपेयी को प्रभारी बनाए जाने पर झारखंड भाजपा के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा कि उनके मार्गदर्शन से पार्टी को लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा कि मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपके कुशल मार्गदर्शन में भारतीय जनता पार्टी झारखंड में सुशासन का राज स्थापन करेगी, जी हाँ स्थापित करेगी। देश के कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी, आईएमडी का अलर्ट। देश के कई राज्यों में भारी बारिश का दौर जारी है। वहीं मौसम विभाग ने देश में अगले चार पाँच दिनों के दौरान उत्तर पश्चिम और पूर्वी भारत में भारी बारिश होने का अनुमान जताया है। खबर है कि मौसम विभाग ने चार और पाँच जुलाई को बिहार में चार से छः जुलाई के दौरान पश्चिम बंगाल और सिक्किम में छः जुलाई को अरुणाचल, जी हाँ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में छः और सात जुलाई को असम और मेघालय में और सात जुलाई को ओडिशा में अलग अलग इलाकों पर बहुत भारी वर्षा होने की संभावना जताई है।
आईएमडी ने कहा है कि अगले पाँच दिनों के दौरान उत्तर, पश्चिम और मध्य भारत में गरज के साथ हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। बता दें कि 6 जुलाई को जम्मू कश्मीर, लद्दाख में भारी बारिश होने की संभावना है। व्हाट्सएप में आया इमेजिन मी फीचर, अब एआई से बनवाएँ अपनी शानदार तस्वीर। व्हाट्सएप पर एक नया और इंटरेस्टिंग फीचर आ रहा है, जिससे उपभोक्ता अपनी फ़ोटो को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बदल सकेंगे। यह फीचर व्हाट्सएप के बीटा वर्जन 2.24.14.7 के लिए पेश किया गया है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने इस फीचर की जानकारी दी और कुछ स्क्रीनशॉट भी शेयर किए हैं। इस नए फीचर के ज़रिए यूजर्स अपनी फ़ोटो को क्लिक करके उसे एआई के ज़रिए अलग अलग तरह से बनवा सकते हैं। इसका मतलब है कि अब यूजर्स को उनकी एआई जनरेटेड फ़ोटो मिलेगी, जो एकदम नए और अलग रूप में होगी। इस फीचर को यूजर्स को फ़ोटो का एक सेट लेना होगा। ये सेटअप फ़ोटोज मेटा एआई को चेकिंग के लिए भेजी जाएगी, जिसके बाद एआई इन तस्वीरों का यूज करके नई और अनोखी एआई फ़ोटोज़ तैयार करेगा। बता दें कि यह जानना ज़रूरी है कि यूजर्स किसी भी समय मेटा एआई सेटिंग से अपनी सेटअप फ़ोटो को हटा सकते हैं। एक बार सेटअप फ़ोटो लेने के बाद यूजर्स मेटा एआई कन्वर्सेशन में इमेजिन मी टाइप करके अपनी एआई फ़ोटो तैयार करने के लिए कह सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट में केंद्र का हलफनामा, परीक्षा रद्द करने के पक्ष में नहीं सरकार, जताया गंभीर खतरा। नीट यूजी मामले में केंद्र सरकार ने सर्वोच्च अदालत में हलफनामा दाखिल कर परीक्षा को रद्द न किए जाने की अपील की है, जिसके लिए केंद्र की ओर से कुछ तर्कों और तथ्यों को रखा गया, रखा गया है। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किए गए हलफनामे में केंद्र ने कहा, परीक्षा में गोपनीयता के बड़े पैमाने पर उल्लंघन के किसी भी सबूत के अभाव में पूरी परीक्षा को रद्द करना तर्कसंगत नहीं होगा। केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि परीक्षा को पूरी तरह से रद्द करने से 2024 में प्रश्न पत्र देने वाले लाखों ईमानदार उम्मीदवारों को गंभीर रूप से खतरा होगा। इसी हलफनामे में केंद्र ने कहा कि सीबीआई को साजिश, धोखाधड़ी, प्रतिरूपण, विश्वासघात आदि सहित कथित अनियमितताओं के आरोपों के पूरे दायरे की जाँच करने के लिए कहा गया है। इसके अलावा केंद्र ने इस बात का भी भरोसा जताया है कि भारत सरकार सभी प्रतियोगी परीक्षाओं को निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से आयोजित करने के लिए प्रतिबद्ध है। जियो के तीन नए सस्ते रिचार्ज प्लान्स, मात्र इक्यावन रुपये में मिलेगा अनलिमिटेड 5G data. देश की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी रिलायंस जियो ने हाल ही में अपने रिचार्ज प्लान्स की कीमतें बढ़ाई हैं। प्राइस हाइक के साथ ही कंपनी अपनी लिस्ट से कई सारे रिचार्ज प्लान्स को हटा भी दिया है। हालाँकि अब जियो ने अपने करोड़ों ग्राहकों को बड़ी राहत दी है। जियो ने अपने यूजर्स के लिए तीन नए 5G data booster plans launch कर दिए हैं।
बता दें कि रिचार्ज प्लान्स महंगे होने के बाद अब यूजर्स को डेटा के लिए अधिक पैसे खर्च करना पड़ रहा है। ऐसे में अपने लगभग 48 करोड़ यूजर्स को फ़ायदा देते हुए कंपनी ने तीन नए डेटा बूस्टर प्लान्स पेश किए हैं। अगर आपका डे, डेली डेटा प्लान्स ख़त्म हो गया है तो आप इस प्लान्स को ले जी हाँ ले सकते हैं। टेलीकॉम स्टॉक जी हाँ टेलीकॉम टॉक रिपोर्ट के मुताबिक जियो ने ग्राहकों के लिए इक्यावन रुपये, एक सौ एक और रुपये और एक सौ इक्यावन रुपये के डेटा बूस्टर प्लान लॉन्च किए हैं। रिलायंस जियो जी हाँ रिलायंस जियो इक्यावन रुपये के रिचार्ज प्लान में ग्राहकों को अनलिमिटेड 5G data के साथ three G B four G data offer कर रहा है। अगर आपने अपने नंबर पर डेढ़ जी बी डेली डेटा वाला एक महीने का प्लान लिया है तो आप 5G data के लिए इक्यावन रुपये का रिचार्ज प्लान ले सकते हैं। इस प्लान की वैलिडिटी आपके सक्रिय प्लान के बराबर।